हाल ही में 66 नेशनल फिल्म अवार्ड की घोशना हुई है जिसमें यामी गौतम अभिनीत फिल्म उरी दसर्जिकल स्ट्राइक को चार नाशनल अवार्ड मिले वहीं पंकच त्रिपाठी की पहली पंजाबी फिल्म हर जीता को बेस्ट पंजाबी फिल्म का अवार्ड मिला दोनोंने अपनी खुशी कुछ इस तरह व्यक्त की मेरी पहली पंजाबी फिल्म को मिला नेशल अवार्ड पंकज कहते हैं, मुझे खबर मिली है कि मेरी पहली पंजाबी फिल्म हर जीता को नाशनल अवार्ड से नवाजा गया है इस खबर से बेहत खुश हूँ सीनियर डियो पी विजे अरोडा को हम लोग प्यार से ददू बोलते हैं उन्होंने ही यह फिल्म डाइरेक्ट की है, वे ही मुझे यह फिल्म करने के लिए पंजाब लेकर गए थे इसमें मैंने एमी विर्क जैसे एक्टर के साथ काम किया, बड़ा मड़ा आया पूरी टीम के लिए यह खुशी का ख्शन है, मैं सब को बढ़ाई देना चाहता हूँ उमीद से ज़्यादा मिला फिल्म को प्यार, यामी कहती है, यह साल मेरे लिए काफी शानदार रहा फिल्म उरी ने सही मायने में सारे रिकॉर्ड तोड़ दिये हम जब फिल्म बना रहे थे, तब ही उमीद थी कि यह फिल्म दर्शकों को बेहत पसंद आएगी लेकिन फिल्म की रिलीज के बाद जिस तरह इसे शानदार प्यार मिला है, उतने की अपेक्षा नहीं की थी मैं विकी, आदितिया और फिल्म की टीम को बधाई देती हूँ